Well तो hey guys, welcome to my channel, my name is Pankaj. तो वेल आप लोग का स्वागत है normy Wrestling में। इस वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे the people's champ the Brahma bull the Rock हमें क्यों रिटर्न करते हुए दिखाई दिए WWE के जो हमें बैड ब्लड का इवेंट देखने को मिल रहा था इसके अंदर, एंड क्या रीज़न था ऑलरेडी बहुत लोग जानते हैं, बट फिर भी बहुत सारी चीज़ें ऐसी देखने को मिली आज के इस शो के अंदर जो कि हमें the rock से रिलेट थी। एंड the rock live भी गए, मतलब जैसे ही शो खत्म हुआ उसके बाद Instagram पर लाइव भी जाते हुए दिखाई दिए। मतलब काफ़ी कुछ एक तरीके से एक सीन में एक रिटर्न ने काफ़ी कुछ बदलाव ला दिए हैं। उन सारी चीज़ों के बारे में डिस्कस करेंगे इस वीडियो के अंदर और आगे क्या कुछ प्लान्स हो सकते हैं, WWE कैसे इन सारे प्लान्स को एग्जीक्यूट करेगी, सभी चीज़ों के बारे में डिटेल में डिस्कस करेंगे। इसलिए वीडियो को आप ही लोग अंत तक जरूर देखना और जिस किसी ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सो गाइस कर लो भाई लेटेस्ट अपडेट्स और ऐसी कुछ इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए। And let's go jump on the topic. So start करते first of all the people's champ the Brahma bull the Rock का रिटर्न क्यों हुआ। अब जैसा कि हम सभी लोग ऑलरेडी जानते हैं, रसलमेनिया खत्म होने के बाद का जो मंडे नाइट रॉ था, रॉ आफ्टर मेनिया, उसमें हमें क्या कहते हुए दिखाई दिए थे, the rock Cody Rhodes को चैलेंज करके कहते हुए दिखाई दिए थे कि ये जो टाइटल है मुझ पर काफ़ी शूट कर रही है और मैं इस टाइटल को लेने के लिए वापस ज़रूर आऊँगा। एंड जैसा कि the rock ने कहा था कि वो टाइटल को लेने वापस आएंगे, कोडी रोड्स को मैच मतलब उनको देने मैच लड़ने उनसे आएंगे। एंड that's the reason कि यहाँ पर कोडी रोड्स के अगेंस्ट में the rock का रिटर्न हुआ है। लेकिन उस टाइम माहौल कुछ और था, Roman Reigns यहाँ पर the rock के साथ में थे एंड इवन यहाँ पर ब्लड लाइन पूरी the rock के साथ में थी। बट इस बार रिंग में सिनेरियो कुछ अलग था। Roman Reigns and Cody Rhodes जो कि एक दूसरे के दुश्मन हुआ करते थे, वो दोनों दोस्त हैं जो कि हमें रिंग के अंदर देखने को मिला। जिमी उसो भी उनके साथ में है और जो अभी साथ में उनके दुश्मन बने हैं वो हैं सोलो सिकोआ एंड जेकब फाटू। तो यहाँ पर एक चीज़ क्लियर होते हुए दिखाई दे रही है कि the rock अगर यहाँ पर आके अपना हील परसोना दिखाते हैं तो वो डेफिनेटली ज्वाइन करते हुए दिखाई देंगे किसी और को नहीं, सोलो सिकोआ की टीम को। एंड that's the reason वो बहुत ही बड़ा मोमेंट देखने को मिलेगा। वो तो आने वाले शोज रॉ स्मैकडाउन के अंदर क्लियर होते हुए दिखाई देगा, बट फिलहाल के टाइम पर अगर देखें, जस्ट इन केस, फिलहाल के टाइम पे बहुत बड़ा मोमेंट यही देखने को मिल रहा है कि भाई साहब WWE यहाँ पर अपना सबसे बड़ा दाव खेल चुकी है the rock को रिटर्न करवा के और क्राउन ज्वेल बम्पर बना चुका है। क्योंकि भाई साहब अगर आप लोगों को पता है, चीज़ें हमें यहाँ पर गोल्डबर्ग के रिटर्न से भी देखने को मिल रही है, the rock के रिटर्न से देखने को मिल रही है, इवन यहाँ पर WWE mega mega stars को लाकर और क्राउन ज्वेल बहुत हिट बना रही है। और देखते हैं सर्वाइवर सीरीज तक चीज़ें जाती है और रसलमेनिया तक भी जाती है। मतलब काफ़ी कुछ चीज़ें यहाँ पर देखने को मिलेंगी। बस इस मोमेंट को एंजॉय करो। एंड Roman Reigns का लास्ट रन भी है, we all know, देखते वैसे क्या होता है। बट फिलहाल के टाइम पे the rock का यही प्लान्स है कि the rock return किए हैं, कोडी रोड्स को उन्होंने वादा किया था, तो Cody Rhodes versus the Rock का मैच हमें क्राउन ज्वेल के लिए लॉक्ड देखने को मिलेगा, ये तो कंफर्म है, इतना समझ लो।
एंड इसके बाद जब हमें यहाँ पर आगे ये जो राइवलरी ख़त्म होगी, इसके बाद शुरू होते हुए दिखाई देगा blood line versus blood line की राइवलरी, जो कि हमें सर्वाइवर सीरीज़ के अंदर देखने को मिलेगा। एंड then इसके बाद हमें यहाँ पर Roman Reigns versus the Rock के लिए रूट करने वाले हैं, जो कि रसलमेनिया में। एंड बहुत ही अच्छी बात है कि ये लोग डिले नहीं कर रहे हैं, क्योंकि ये बहुत बढ़िया है कि इन्होंने अभी से रिटर्न करवा के क्लियर कर दिया है कि जो रॉक वर्सेस जो कोडी है वो हमें क्राउन ज्वेल में देखने को मिल सकता है। एंड then इसके बाद रसलमेनिया में मूवमेंट क्लियर हो जाएगा, जहाँ पे हमें Roman Reigns का मैच देखने को मिलेगा the rock के साथ में, एंड ऑल क्लियर। बस यही तो चाहिए था भाई। मतलब मैं नहीं चाहता था कि रसलमेनिया भाई पिछले साल ये इसी साल हुआ जहाँ पे the Rock and Roman Reigns tag team partner बने और चीज़ें यहाँ पर ऐसी देखने को मिले कि भाई अभी इस साल अगले साल रसलमेनिया में कोडी वर्सेस the rock देखने को मिले, एंड फिर इसके बाद हमें देखने को मिले the Rock versus Roman Reigns. तो चीज़ें काफ़ी गड़बड़ है, मतलब देखते हैं क्या होता है क्या नहीं होता है। बाकी फ़िलहाल आप लोग का क्या कहना है इन सारी चीज़ों को लेकर, the Rock versus Roman Reigns को लेकर, the Rock versus Cody Rhodes को लेकर, कमेंट सेक्शन में आप लोग जरूर बता सकते हो। बाकी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो, जो भी करना है कर सकते हो। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय एवरीवन गाइस। और WhatsApp चैनल पे फॉलो करो, ठीक है।
हर बार ये गेम करे, खून मेरा बॉयल करे, लिखनी है कहानी मुझे बोलो ना जुबानी। इन्हें ले लिया 100 फेरा, दिखता ना इनका सवेरा, वर्ड्स और रीलोड स्टार्टअप।